गांधी परिवार की साख दांव पर, उलटफेर पर निगाह। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए सोमवार को नौ हजार से ज्यादा डेलीगेट्स मतदान कर रहे हैं। अध्यक्ष पद के लिए सुबह दस बजे से वोटिंग शुरू हो गई और शाम चार बजे तक चलेगी। दो सौ डेलीगेट्स के लिए एक बूथ बनाया गया है, वहीं चुनाव के लिए सड़सठ बूथ होंगे। मध्य प्रदेश में भी पाँच सौ से ज्यादा डेलीगेट्स को मतदान करना है। कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, मध्य प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने भी कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए मतदान किया। अध्यक्ष पद के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर के बीच मुकाबला है। खड़गे को आला कमान का चेहरा माना जा रहा है। ऐसे में इस चुनाव में गांधी परिवार की साख दांव पर है। दूसरी ओर शशि थरूर की उम्मीदवारी को लेकर भी डेलीगेट्स में उत्साह दिख रहा है। शशि थरूर ने पूरे चुनाव प्रचार में कांग्रेस में बदलाव को लेकर जो विजन रखा है, उससे डेलीगेट्स काफी प्रभावित नजर आ रहे हैं। लेकिन उनका समर्थन थरूर को वोट के रूप में मिलेगा, इसे लेकर स्थिति साफ नहीं है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल डेलीगेट्स के लिए बेलारी में विशेष पोलिंग बूथ बनाया गया है। यहाँ चालीस डेलीगेट्स मतदान करेंगे। कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए आखिरी बार साल उन्नीस सौ अंठानवे में वोटिंग हुई थी, तब सोनिया गांधी के सामने जितेंद्र प्रसाद थे। सोनिया गांधी को करीब सात हजार चार सौ अड़तालीस वोट मिले, लेकिन जितेंद्र प्रसाद चौरानवे वोटों पर ही सिमट गए। अब देखना ये है कि गांधी परिवार के चेहरे मल्लिकार्जुन खड़गे को शशि थरूर कितनी चुनौती दे पाते हैं। लेकिन अगर थरूर सम्मानजनक वोट पा गए तो ये गांधी परिवार के लिए किसी झटके से कम नहीं होगा।
आप देखते रहिए News Puran. यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें।